नमस्कार दोस्तों, KK Exam Fight में आपका स्वागत है। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सभी सही होंगे और आपकी uppcl tg2 की परीक्षा की तैयारी अच्छी चल रही होगी। दोस्तों, uppcl tg2 की परीक्षा को ध्यान में रखते हुए हमने electrician theory से कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज स्टार्ट की है, जो कि दोस्तों ये प्रश्न यूथ कंपटीशन के बुक से लिए गए हैं। दोस्तों ये प्रश्न विभिन्न एग्जामों में पूछे गए प्रश्न होंगे, जो कि uppcl tg2, uprvunl, drdo, ISRO और NPCIL, NFL, NFC आदि के लिए दोस्तों ये महत्वपूर्ण साबित होंगे। दोस्तों आईटीआई लेवल का आपका कोई भी एग्ज़ाम हो, आपकी किसी भी परीक्षा के लिए ये महत्वपूर्ण साबित होंगे। चलिए आज का प्रश्न है जो कि थर्मल, थर्मल पावर प्लांट के डीएरेटर का उपयोग क्यों किया जाता है? राइट आंसर दोस्तों option number A, feed water से ऑक्सीजन निकालने के लिए, ये इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है दोस्तों, अगले प्रश्न जाने से पहले दोस्तों ये काफ़ी अच्छे पॉइंट दिए हैं, इन्हें देख लेते हैं। फीड वाटर को गर्म करने के लिए इकोनोमाइजर का उपयोग करते हैं। फीड वाटर को संघनित करने के लिए संघनित्र का प्रयोग करते हैं, जो कि कंडेंसर। चलिए अगला प्रश्न है दोस्तों, अगला प्रश्न सवाल है, आप पेन कॉपी लेकर जरूर बैठें और इसे हल जरूर करें। 75 मेगावाट थर्मल पावर प्लांट की तापीय दक्षता 35% है और विद्युतीय दक्षता 80% है। प्लांट की कुल दक्षता का पता लगाएं। दोस्तों प्लांट की दक्षता बराबर होता है तापीय दक्षता गुणे विद्युतीय दक्षता, इस पे रख देना, आपका उत्तर निकल कर आ जाएगा 28%। अगला प्रश्न है जो कि आपका अगला प्रश्न यहाँ पर दिया गया है, विद्युत संयंत्र की परिचालन लागत पूरी तरह से किस पर निर्भर करती है? राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, उत्पन्न इकाइयों की संख्या पर। अगला प्रश्न है, चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं दोस्तों। आपका अगला प्रश्न है, और दोस्तों इसमें से अधिक जानकारी आप खुद से पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं। अगला प्रश्न है, किसी पावर प्लांट के लिए लोड फैक्टर को किसके अनुपात के रूप में परिभाषित किया जाना है? राइट आंसर औसत लोड और अधिकतम मांग का अनुपात, ये इसका सही उत्तर होगा। दोस्तों पावर फैक्टर यानी लोड फैक्टर, दोस्तों लोड फैक्टर का जो फार्मूला होता है औसत लोड अपान अधिकतम मांग, इसका सही उत्तर होगा। लोड फैक्टर का मान 1 से कम होता है। अगला प्रश्न है, उस स्थान को क्या कहा जाता है जहां तीन फेज अल्टरनेटर्स द्वारा उत्पादित विद्युत शक्ति को समांतर जोड़ा जाता है? Right answer option number B, generating station, ये इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, यहाँ पर अधिक अच्छी जानकारी दी गई है, आप यहाँ से देख सकते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, सवाल है, एक हाइड्रोलिक पावर स्टेशन को 120 मीटर की वाट वाटर हेड और चार गुणे दस की घात छः क्षमता वाले एक रिजर्वायर आपूर्ति होती है। यदि कुल दक्षता 80% है तो कुल उपलब्ध बिजली की गणना किलोवाट में करें। जो कि दोस्तों यहाँ पर कुछ मान दिए गए हैं और दोस्तों आप इसे हल जरूर करें, पेन कॉपी लेकर जरूर बैठा करें। हल करेंगे तो आपका जो उत्तर निकल कर आएगा ऑप्शन नंबर बी, जो कि यहाँ पर देख सकते हैं इतना आ गया। अगला प्रश्न है जो कि दोस्तों अगर आप नहीं हल कर पा रहे हैं तो यहाँ से ज़रूर देखकर हल ज़रूर करें। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न है, डिमांड फैक्टर का मांग कारक को किस प्रकार परिभाषित किया जाता है? राइट आंसर अधिकतम लोड का जुड़े हुए लोड के अनु, लोड से अनुपात। अगला प्रश्न है दोस्तों, यहाँ डिमांड फैक्टर दिया गया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका फार्मूला। अगला प्रश्न है, थर्मल पावर प्लांट्स में ईंधन ऊर्जा का कितना प्रतिशत वास्तव में विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित होता है? राइट आंसर पैंतीस प्रतिशत। दोस्तों इसका फार्मूला दिया गया है, कुल दक्षता बराबर, इसे देख सकते हैं। दोस्तों फार्मूले से यहाँ पर बहुत कम ही फार सवाल पूछे जाते हैं, फिर भी देख लेना। जैसे कि इनकी दक्षता दी गई है, इन्हें भी आप देख सकते हैं। जैसे कि बॉयलर की दक्षता छियासी प्रतिशत और टरबाइन की दक्षता जो होती है तिरानवे से पचानवे प्रतिशत और जनरेटर की दक्षता नब्बे से पंचानवे प्रतिशत, कंडेंसर की दक्षता पचास प्रतिशत होती है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन से पावर प्लांट यूरेनियम, थोरियम और प्लूटोनियम जैसे ईंधन का उपयोग करते हैं? राइट आंसर परमाणु ऊर्जा संयंत्र। जहां दोस्तों परमाणु ऊर्जा संयंत्र होते हैं, जहां पावर प्लांट होते हैं परमाणु वाले, वहां पर करते हैं। अगला प्रश्न है, 25 मेगावाट स्टेशन की अधिकतम मांग 20 मेगावाट है, वार्षिक लोड फैक्टर 50% है, प्लांट की कैपेसिटी फैक्टर है। दोस्तों आप इसे हल करेंगे तो आपका उत्तर निकल कर आएगा 40%, जो कि दोस्तों आप इसे अपने मन से हल जरूर करें, रफ कॉपी लेकर जरूर बैठा करें, मतलब कॉपी और पेन लेकर।
चलिए अगला प्रश्न है, ये भी सवाल है दोस्तों, काफ़ी सवाल हैं। 50 मेगावाट थर्मल पावर प्लांट की कुल कुल क्षमता 25% है। जलाए जाने वाले कोयला कोयल कोयला और कैलोरी जनन मान 6000 किलो कैलोरी अपान किलोग्राम है किलो ग्राम है तो लोड फैक्टर 40% इस संयंत्र के लिए प्रतिदिन आवश्यक कोयले की मात्रा कितनी होगी? मान लीजिए कि इतना एक किलोवाट आवर बराबर 860 किलो कैलोरी दिया गया है। दोस्तों आप इसे हल करेंगे तो आपका जो उत्तर निकल कर आएगा ऑप्शन नंबर बी 275 टन निकल कर आएगा। चलिए दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूं कैसे इसे हल किया गया है। ये देख सकते हैं दोस्तों, वीडियो को रोककर आप इसे हल ज़रूर करें, क्योंकि दोस्तों हम यहाँ समझाने लग जाएंगे तो एक ही दो सवाल में पूरा एक घंटा हो जाएगा, दो तीन दो चार सवाल में। चलिए, न्यूक्लियर पावर प्लांट में मॉडरेटर का प्रयोग क्यों किया जाता है? राइट आंसर, तेज न्यूट्रॉनों को धीमा करने के लिए। अगला प्रश्न है आपका, अगला प्रश्न, किसी जनरेटर स्टेशन की अधिकतम मांग 50 मेगावाट है। दोस्तों इसमें दिया गया है कि पूंजी की लागत बराबर डेढ़ सौ गुणे दस की घाते छः और ईंधन की सालाना लागत जो दिया गया है नौ गुणे दस की घाते छः। और इसे चलिए देखते हैं, इसे हल किया गया है और यहाँ पर दिया गया है कर की मजदूरी का वेतन बराबर छः गुणे दस की घाते छः, ब्याज और मूल्य ह्रास बराबर दस प्रतिशत और प्रतिवर्ष उत्पादित यूनिट की संख्या बराबर तीन सौ गुणे दस की घाते छः प्रति किलोवाट आवर लागत कितना होगा। दोस्तों आप इसे हल करेंगे तो आपको जो उत्तर निकल कर आएगा दस पैसे, जो कि सही उत्तर है। दोस्तों आप इसे हल जरूर करें, आपका उत्तर यहाँ से देख सकते हैं अगर नहीं हल कर पा रहे हैं तो। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न है, ओवरहेड वितरण लाइनों में केबल का क्या लाभ है? Right answer option number D, भीड़ भाड़ वाले इलाके में प्रयोग किया जा सकता है, ये इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, पावर स्टेशन का कार्य क्या है? राइट आंसर, विद्युत का उत्पादन करना, ये इसका सही उत्तर है। चलिए ट्रांसफार्मर, जो ट्रांसफार्मर की सहायता से दोस्तों 220 किलो वोल्ट और 400 400 किलो वोल्ट और 800 किलो वोल्ट में बदल दिया जाता है, जो कि दोस्तों जनरेटिंग वोल्टेज इतना इतना होता है। यहाँ पर अधिक जानकारी आप देख सकते हैं। अगला प्रश्न है, दोस्तों इसका जो ये प्रश्न उनहत्तर वाला, तापीय उत्पादन प्लांट यानी जनरेटिंग स्टेशन में टरबाइन का कार्य क्या है? राइट आंसर ऊष्मा ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलना, ये इसका सही उत्तर है। अगले प्रश्न पर चलते हैं जो कि आपका अगला प्रश्न है। दोस्तों यहाँ पर अधिक जानकारी देख सकते हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस निम्न में से किस उत्पादन प्लांट यानी जनरेटिंग स्टेशन का धावी खर्च यानी रनिंग कॉस्ट सबसे कम है? Right answer option number B जो कि हाइड्रो इलेक्ट्रिक, ये इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, जनन केंद्र अंत संयोजित होते हैं। राइट आंसर आपूर्ति की विश्वसनीयता सुनिश्चित करने के लिए। अगला प्रश्न है, डीजल जनरेटर सेट में उपयोग होने वाले लुब्रिकेंट तेलों का एस ए ई नंबर क्या प्रदर्शित करता है? राइट आंसर श्यनता। अगला प्रश्न है दोस्तों, आपका अगला प्रश्न जो कि यहाँ पर दिया गया है, एक जनरेटर जनरेटिंग प्लांट में लोहे लोड जनरेटिंग प्लांट में लोड फैक्टर किसके अनुपात के रूप में परिभाषित किया जा सकता है? राइट आंसर साथियों ऑप्शन नंबर ए औसत मांग अपान अधिकतम मांग, ये इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, आपका अगला प्रश्न है यहाँ पर दिया गया है, ऊर्जा के ऊर्जा के ऊर्जा के नवीनीकरण स्रोत में निम्नलिखित संसाधन सम्मिलित है। राइट आंसर न्यूक्लियर ऊर्जा, ये इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, सौर ऊर्जा के नवीनीकरण स्रोत में निम्नलिखित संसाधन सम्मिलित नहीं है। Right answer option number C nuclear ऊर्जा, ये इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, किसी अवधि के दौरान लोड फैक्टर होता है। राइट आंसर औसत लोड अपान अधिकतम लोड, ये इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, पूंजीगत लागत प्रति मेगावाट घंटा निम्नलिखित अधिकतम हो अधिकतम होती है। Right answer option number C nuclear power plant में। अगला प्रश्न है, सौर ऊर्जा का सिद्धांत किस पर आधारित है? राइट आंसर फोटोवोल्टिक प्रभाव पर। अगला प्रश्न है दोस्तों, अगले प्रश्न जाने से पहले ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आप यहाँ पर इसे ज्वाइन जरूर करें। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न दिया गया है, निम्न में से कौन सा गैर परंपरागत ऊर्जा संसाधनों का एक उदाहरण है? राइट आंसर पवन, पवन जो होता है। अगला प्रश्न है जो कि आपका अगला प्रश्न यहाँ पर दिया गया है, दोस्तों परंपरागत स्रोत और गैर परंपरागत स्रोत यहाँ पर देख सकते हैं। जैसे कि परंपरागत स्रोत में आने वाले समय में जिसके आने वाले समय में जिसके समाप्त होने की शंका हो, जैसे कि कोयला, डीजल, ये सभी होते हैं। और गैर परंपरागत में यह लगातार प्राकृतिक से बना रहेगा, जैसे कि सौर ऊर्जा होता है। जैसे यहाँ पर दिया कोयला, डीजल, पेट्रोल। और गैर परंपरागत में पवन ऊर्जा और सोलर ऊर्जा, और यह लगातार प्राप्त किए जा सकते हैं, यह लगातार प्राप्त नहीं किए जा सकते। जैसे कि सौर ऊर्जा है, ये रात में कहाँ बिजली बनाएगा, इसीलिए इन्हें लगातार नहीं प्राप्त किया जा सकता। और जो है इन्हें परंपरागत ऊर्जा स्रोत कहते हैं, इन्हें अपरंपरागत ऊर्जा के स्रोत कहते हैं। अगला प्रश्न है, किसी भी यंत्र का पावर लाइनों में न्यूनतम कितनी दूरी पर रखा जाना चाहिए? राइट आंसर दस फीट। अगला प्रश्न है दोस्तों, अगला प्रश्न सवाल है, चलिए इसे देखिए और पेन कॉपी उठाइए, इसे हल करिए। प्रति मिनट एक दशमलव पाँच मीटर क्यूब पानी को 20 मीटर की ऊंचाई तक उठाने वाले एक पंप को 220 वोल्ट डीसी मोटर चलाता है। यदि कुल दक्षता बहत्तर प्रतिशत है तो सप्लाई से लिया गया करंट लगभग कितना होगा? मान लें कि दोस्तों एक दशमलव पाँच मीटर क्यूब यदि का द्रव्यमान एक हज़ार किलोग्राम है, तो इसका जो आप हल करेंगे तो आपका उत्तर जो निकल कर आएगा इकतीस एम्पियर सही उत्तर होगा। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न यहाँ पर होगा, आपका अगला प्रश्न है, विद्युत शक्ति के संचरण और वितरण के लिए निम्नलिखित में से किस पदार्थ का उपयोग नहीं किया जाता? राइट आंसर टंगस्टन। अगला प्रश्न है, भारत में अधिकांश बिजली उत्पन्न की जाती है? राइट आंसर ताप विद्युत संयंत्र द्वारा। अगला प्रश्न है जो कि आपका अगला प्रश्न, हाई हेड तथा निम्न बहाव के लिए डैश डैश वाटर टरबाइन का उपयोग होता है। राइट आंसर फिल्टन व्हील, ये इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, निम्न में निम्न में से प्रथम आदेश प्रणाली का चुनाव कीजिए। राइट आंसर दोस्तों आपका जो उत्तर निकल कर आएगा option number A glass thermometer में मरकरी को उबालते पानी में रखा हुआ, ये इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है दोस्तों, अगले प्रश्न जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और अपने दोस्तों में अधिक से अधिक शेयर जरूर कर दें, ताकि दोस्तों हम कोई भी वीडियो डालें तो आप तक इस ये वीडियो आप तक पहुंच जाए। चलिए आपका अगला प्रश्न है, फ्लेपर नोजल का प्रयोग डैश डैश नियंत्रण में किया जाता है। Right answer option number C pneumatic में। अगला प्रश्न है, तापक्रम पैमाना बनाने हेतु शुरुआत में वाइन को थर्मामीटर द्रव्य के रूप में प्रयोग किया गया था। बनाया हुआ पहला प्रायोगिक यानी एम्पिरिकल पैमाना डैश डैश पैमाना था। राइट आंसर फ़ारेनहाइट। दोस्तों अधिक जानकारी डिस्क्रिप्शन से देख सकते हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में से क्या पानी का ट्रिपल बिंदु नहीं है? राइट आंसर बत्तीस र्यूमर, ये इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है दोस्तों, यहाँ पर जो हैं वो यहाँ पर दिए गए हैं, यहाँ से अधिक जानकारी ले सकते हैं। आमतौर पर आमतौर पर आमतौर पर निम्नलिखित में से किस वितरण प्रणाली का प्रयोग नहीं किया जाता? राइट आंसर सिंगल फेज और फोर वायर, ये इसका सही उत्तर होगा। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं आर वाई बी फेज होते हैं, न्यूट्रल होता है, जी ग्राउंड होता है अर्थ के लिए, और थ्री फेज सिस्टम के लिए थ्री फेज वायर और फोर तार होती है, और सिंगल फेज के लिए सिंगल फेज और दो वायर होती हैं और थ्री वायर भी हो सकती हैं। अगले प्रश्न पर चलते हैं, जो कि आपका अगला प्रश्न यहाँ पर दिया गया है। प्रोत्कर्षों के माध्यम प्रोत्कर्षों के मामले में निम्नलिखित में से कौन सी युक्ति सप्लाई को रोक देती है? राइट आंसर परिपथ वियोजक, ये इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, प्रकाश ऊर्जा को वैद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करने वाली युक्तियां कहलाती हैं। राइट आंसर फो, फोटो इलेक्ट्रिक युक्तियां, ये इसका सही उत्तर है। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं इसका फिगर दिया गया है, कैसे कन्वर्ट किया गया है, आप यहाँ पर सारी जानकारी देख सकते हैं। अगला प्रश्न है, ऊर्जा के नवीनीकरणीय स्रोत में निम्नलिखित में संसाधन सम्मिलित नहीं है। राइट आंसर न्यूक्लियर ऊर्जा। अगला प्रश्न है, उपभोक्ता को उपभोक्ता का लोड आमतौर पर निम्नलिखित में से मापा जाता है। Right answer option number D, जो कि किलोवाट। दोस्तों ये थे हमारे जो कि प्रश्न electrical power generation से बानवे प्रश्न हमने करवा दिए, जो कि लगभग सौ प्रश्न आपके हो गए। चलिए दोस्तों आज का ये टॉपिक कंप्लीट होता है, फिर हम नेक्स्ट टॉपिक में नेक्स्ट दिन में मिलेंगे। तब तक के लिए आपको बाय। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।